नमस्कार, Lead India Publishers Association के इस सेशन सवाल आपके में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं doctor Taruna S Gaur. M W nine ने पूछा है कि पत्रकारों के लिए कुछ मानक निर्धारित होते हैं, वो क्या है? तो मानक को पहले मैं इंग्लिश में बता दूं, क्योंकि मानक कई बार समझ में ना आए शायद। मानक का मतलब होता है स्टैंडर्ड, यानी वो नियम, कायदे, वो कानून, वो उसूल जो कि पत्रकारों को जिनका पालन करना होता है। तो वो मानक क्या है, वो मानदंड क्या है? तो वो जो स्टैंडर्ड्स हैं बहुत ही बेसिक है। सबसे पहला स्टैंडर्ड पत्रकारों के लिए जो निर्धारित है वो है निष्पक्षता, यानी कि एक पत्रकार को कभी भी बायस्ड नहीं होना चाहिए, किसी भी एक का पक्ष नहीं लेना चाहिए। यानी कि पत्रकारों से उम्मीद की जाती है वो जो भी देखते हैं, समझते हैं, सुनते हैं, जिस भी घटना को वो प्रस्तुत कर रहे हैं वो निष्पक्ष होनी चाहिए, उसमें किसी का एक तरफ रुझान नहीं दिखाई देना चाहिए। तो निष्पक्षता एक बहुत बड़ा मानक है, स्टैंडर्ड है जो पत्रकारों के लिए है। इसके अलावा सटीकता, यानी कि जो भी बात, जो भी पत्रकार ने देखा, सुना, समझा, उसको उसने एज इट इज बताया, उसके अंदर ना तो वो दूसरों की बातों से प्रभावित हुआ, ना ही अपनी भावनाओं से प्रभावित हुआ। जो सत्य है उसने उसी सच को वैसा का वैसा ही दिखाया। तो सटीकता होना भी बहुत ज़रूरी है। सटीकता का मतलब एक और भी होता है, वो ये कि जो एक बार कह दिया वो एकदम सही होना चाहिए, उसमें बार-बार संशोधन या फिर परिवर्तन नहीं करना चाहिए। कई बार ऐसा हो जाता है कि मुंह से कुछ और निकल जाता है, फैक्ट्स कुछ और होते हैं, तो ऐसी स्थिति में एक भूल सुधार का ऑप्शन होता है जिसको कि वो बोल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई फैक्ट गलत निकल गया तो वो ये कह सकते हैं क्षमा कीजिएगा, ये फैक्ट इस तरह नहीं इस तरह था। लेकिन अपलोड हो जाने के बाद या फिर प्रिंट हो जाने के बाद या ब्रॉडकास्ट हो जाने के बाद ऐसा करना बहुत मुश्किल होता है और बहुत ही शर्म की भी बात होती है। तो इसीलिए वहाँ पर सटीकता बहुत ज़रूरी है, जो भी कहें सोच समझकर कहना आवश्यक है। एक और इम्पॉर्टेंट स्टैंडर्ड है, वो है ईमानदारी। चाहे दुनिया में कुछ भी हो रहा हो, पत्रकारों से उम्मीद की जाती है कि वो ईमानदार हो, अपने पेशे के प्रति, जनता के प्रति और खुद के प्रति। एक ईमानदार पत्रकार वही हो सकता है जो कि खबरों में जरा भी मिलावट ना करे, चाहे उसे उसके लिए प्रलोभन मिला हो या उसके ऊपर दबाव बनाया गया हो। तो कुल मिलाकर ईमानदारी एक पत्रकार का बहुत ही बड़ा गुण है जो उसके अंदर होना अनिवार्य है। इसके अलावा और भी मानक हैं, स्टैंडर्ड्स हैं जो पत्रकारों के लिए निर्धारित हैं, जिन्हें बाकायदा प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस में बताया गया है। उसके ऊपर हम विस्तार से आगे वीडियो बनाएंगे, उसका एक पूरा सीरीज ही बनाएंगे ताकि एक एक स्टैंडर्ड को हम अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें और आप उसको फॉलो कर सकें। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी तब होती है जब पत्रकारिता के स्टूडेंट्स कॉल करते हैं और बताते हैं कि हमें अपनी किताबों से ज़्यादा आपके वीडियो से नॉलेज मिली, तब मुझे लगता है कि हाँ, ये वीडियो बनाना सार्थक हुआ।
उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ नए सवाल ज़रूर पूछिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।